दोस्तों नमस्कार, अनलोक स्टेडी के दसमी कच्छा के गनित में आपका स्वागत है, आज हम लोग प्रसनावली 8.1 के प्रसन संख्या 1 को सौल्व करेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजेगा और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा जिससे की हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे तो आए वीडियो सुरू क करते हैं प्रस्ण संख्या एक है तिरभूज ABC में जिसका कोन B समकोन है AB बराबर 24 सिंटीमीटर और BC बराबर 7 सिंटीमीटर है निमलिखित का मान गयात किजिए यहां दो भाग दिया गया है पहले भाग में साइन A और कौस A का मान निकालना है और दूसरे भाग में साइन C और कौस C का मान निकालना है दोस्तों आपका सवाल कह रहा है तिरभूज ABC में जिसका कोन B समकोन है तो इससे तो A असपष्ट हो गया कि हमें समकोन तिरभूज बनाना है तो आए सबसे पहले समकोन तिरभूज बनाते हैं तिरभूज बना लिया अब कह रहा है जिसका कोन B स समकून हैं तो इस कोन को हम समकून कहते हैं क्योंकि यह 90 डिगरी का होता है और बी समकून है इसलिए इसकून का नाम देते हैं भी इसकून का नाम हो गया भी ए और सी आप कहीं भी रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो आएए हम एको यहां रख लेते हैं और सी को यहां रख है 24 cm तो यहीं है ना तो यहां हम लिख देते हैं 24 cm अब कह रहा है बीसी बराबर साथ सेंटीमीटर तो बी से सी वाला लाइन है तो यहां हम डाल देते हैं साथ सेंटीमीटर अब लिखेंगे चित्रा नुसार तिर्भुज एबीसी एक समकून तिर्भुज है जिसका कून भी समकून है एबी बराबर कितना है 24 cm है और और बीसी बराबर है साथ सेंटीमीटर तो लिख देते हैं बीसी बराबर साथ सेंटीमीटर तो दोस्तों आपको पता है ना कि समकून के सामने का भुजा क्या होता है कर्न होता है जिसको अंग्रेजी के अक्षर एच से भी सुचित करते हैं लंब एभी हो सकता है लंब एभी हो सकता है क्योंकि यहां कौन नहीं दिया गया है तो आये सबसे पहले हम तीसरी भुजा निकाल लेते हैं तीर भुज एबी सी में पाइथा गोरस पर में से क्या होता है कि कर्न का वर्ग होता है लंब का वर्ग प्लस अधार का वर्ग अगर हम इसका स्क्वाइर हटा देते हैं तो इधर रूट आ जाएगा जैसे कर्न बराबर हो जाएगा रूट अंडर लंब का स्क्वाइर प्लस अधार का स्क्वाइर तो अब हमें करना है लंब का स्क्वाइर और लंब हमें पता नहीं है कि इसको रखें या इसको रखें खेर कोई बात नहीं है दोनों का स्क्वाइर करना है और दोनों को जोड़ना है इसलिए हम किसी को भी लंब माल लेते हैं चलिए हम इसे लंब माल लेते हैं तो क्या हो जाएगा 24 का स्कुरेर प्लस के साथ का स्कुरेर हो जागा आधार तो जब 24 का स्कुरेर करेंडे तो हो जाएगा पांच सो छेहत्तर और जब साथ का स्क्वाइर करेंगे तो यह हो जाएगा 49 दोनों को जोर देते हैं यह हो जाएगा नौशो पंद्रा के 5 हासिल 1 साथ चलेगा रहा एक बारा का दो हासिल 1 पांच और एक छेह जब इसे हम रूट से बाहर करेंगे तो यह आजाएगा 25 तो आएक करन के जगह 25 लिख देते हैं अब हमें मान निकालना है साइन ए और कॉस एका साइन एका और कॉस एका तो दोस्तों आपको पता है कि साइन का मान जो होता है वह होता है लंब बटा करन और कॉस का मान होता है अधहार बटा करन इसको इंगलिस में हम लिख सकते हैं पी बटा एच और इसको इंगलिस में लिखते हैं बी बटा एच तो आएए देखते हैं पी बी और एच का मान कितना है दोस्तों यहां साइन ए कह रहा है यानि ए वाला जो ए है यह कौन को दर्साता है तो इसका मतलब ए है कि भाग संख्या एक में कौन जु होगा वह ए वाला कौन होगा जब कौन A होगा तो इसके सामने का भूजा क्या हो जाएगा लंब हो जाएगा जब लंब A होगा कर्ण तो A है ही तो अधार क्या हो जाएगा अधार हो जाएगा 24 तो लंब है 7 अधार है 24 और कर्ण है 25 अगर एसी के जगह पे अगर कोन एना होखरके अगर कून सी होता अगर कून सी षो जाता तो क्या होता लंब हो जाता 24 क्योंकि हमें पता है कि कून के सामने कभुया लंब होता है तो आये साइन ए और कॉस ए का मान लिख लेते हैं कि चुकि कौन ए है तो ए के सामने का भुजा लंब हो जाएगा तो लंब कितना हो जाएगा साथ हो जाएगा तो लिख लेते हैं साथ और कर्ण का मान कितना है तो पचीस है तो साथ बटा पचीस एंसर हो जाएगा कॉस A का मान निकालना है तो कॉस A का मान B बटा H होता है तो जब लंब A होगा तो आधार क्या हो जाएगा A वाला हो जाएगा यानि B का मान हो जाएगा 24 और कर्ण का मान हो जाएगा 25 तो A हो जाएगा 24 बटा 25 अब साइन C और कॉस C का मान निकालना है यह था मेरा भाग संख्या एक अब हमें भाग संख्या दो में कि साइन सी और कॉस सी का मान निकालना है तो सी कहे एक कहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है इसका ही मान हो जाएगा आपका लंब बटा कर्ण कॉस सी बरावर हो जाएगा कि अध्यार बटा कर्ण कर यह तो कोनका मान कितना है के कुण सी कह रहा है तो कोन सी अगर यह मानते हैं तो इसके सामने कब हो जाएगा लंब हो जाएगा तो लंब कितना है चव creatively 1997 और करन है पचीस तो लिख दते हैं पचीस यही मेरा इंसर हो जाएगा और cos c का मान होता है अधार बटा कर तो जब लंब e होगा तो अधार क्या होगा यहीं होगा ना तो यह हो जाएगा मेरा 7 बटा में 25 दोस्तों मैं उम्मिद करता हूँ कि आपको यह वीडियो समझ में आ गया होगा फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिंद्ट